स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Indian Navy की तरफ से ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अलग अलग ट्रेड में अप्रेंटिसशिप आ चुकी है, जो कि आई है Naval Dockyard Apprentice स्कूल एक होता है Dockyard Apprentice School Vishakhapatnam, वहाँ से निकाली गई और ये वैकेंसीज हर साल निकाली जाती हैं। इस अप्रेंटिसशिप का बेनिफिट सबसे बड़ा ये है कि इस अप्रेंटिसशिप को करने के बाद जब नेवी में या नेवल डॉकयार्ड में कभी ट्रेड्समैन की वैकेंसी आती है तो उसमें आपको 100% कई बार वेटेज दिया जाता है। अभी रिसेंट में 1400 से ज़्यादा वैकेंसी आई थी, जिसमें सिर्फ और सिर्फ ऐसे कैंडिडेट एलिजिबल थे जिन्होंने Dockyard Apprentice स्कूल से अप्रेंटिसशिप पास आउट की थी, मीन्स अप्रेंटिसशिप किया था। तो यहाँ पे सबसे बड़ा आपके लिए बेनिफिट है, 100% आपको वेटेज मिल जाता है यहाँ पे। दूसरा यहाँ पे एक बेनिफिट आपको मिलेगा, ड्यूरिंग अप्रेंटिसशिप आपको यहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटी भी देखने को मिल जाएगी। आइए देखेंगे कंप्लीट नोटिफिकेशन क्या है। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। पूरा नोटिफिकेशन देखेंगे कैसे फॉर्म भरना है। फॉर्म यहाँ पे ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों मोड है, ऑनलाइन क्या है ऑफलाइन क्या है, उन दोनों चीज़ों को भी पूरी तरह से यहाँ पे समझेंगे एक ही वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर भी अपने सभी ग्रुप्स में कर दीजिएगा, जिससे इससे सभी को फ़ायदा मिल सके। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस नेवी की तरफ से निकाली गई अप्रेंटिसशिप है एंड ये अप्रेंटिसशिप है आपकी 2023-24 बैच के लिए। कहाँ से निकाली गई? At naval dockyard apprentices school Visakhapatnam की तरफ से, आंध्र प्रदेश की तरफ से निकाली गई वैकेंसी है। All India, all Indian candidate, यहाँ पे Indian national eligible means all India में आप कहीं से भी बिलोंग करते हो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब ट्रेड वाइज वैकेंसी देख लेते हैं, उसके बाद बाकी फैसिलिटीज़ के बारे में बात करेंगे। एंड यहाँ पे पूरा आपको अभी से पूरी एक शेड्यूल मिल जाएगी, कब आपका एग्ज़ाम होगा, कब आपका डीवी होगा, कब आपका मेडिकल होगा, कब से आपकी ज्वाइनिंग होगी, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की यहाँ टोटल 36 पोस्ट है, फिटर की 33, सीट मेटल वर्कर की 33, कारपेंटर की 27, मैकेनिक डीजल की 23, पाइप फिटर की 23, इलेक्ट्रीशियन की 21, आरएसी की यहाँ पे 15। पाइप फिटर में प्लम्बर ट्रेड अप्लाई कर पाएंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में electronic mechanic and mechanic radio and TV एक ट्रेड होता है, वो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक में वेल्डर के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। मशीनिस्ट में मशीनिस्ट के, painter general, then instrument mechanic की पोस्ट है। मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस है, जिसमें mechanic machine tool maintenance MMTM और mill wright maintenance mechanic triple M trade के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फाउंड्री मैन की पोस्ट है, जिसमें 5 वैकेंसी है। इसमें कई बार ब्लैक स्मिथ भी लिखा रहता है, लेकिन यहाँ नहीं लिखा है तो सिर्फ फाउंड्री मैन लिखा है, तो ऐसे कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी की बात करें तो ये वैकेंसीज हैं 275। यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज भी ब्रेकअप देखने को मिल जाएगा, किस कैटेगरी की कितनी वैकेंसी है। अनरिजर्व एक ऐसी कैटेगरी होती है जिसमें सभी कैंडिडेट जो हैं फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास फॉर्म नहीं है, आपका सर्टिफिकेट नहीं है, कास्ट सर्टिफिकेट, तो आप अनरिजर्व में भी अप्लाई कर सकते हैं।
अब यहाँ पे प्रोसीजर की बात करें कैसे अप्लाई करना है, तो यहाँ पे प्रोसीजर पूरा दिया है। सबसे पहले आपको apprenticeship India dot G O V dot in पे अपना एक अकाउंट बनाना, मीन्स आपको रजिस्टर करना है, अपनी आईडी बनानी है। नहीं किया है आपने ज़रूर कर लीजिए। आईटीआई के सभी कैंडिडेट्स को ये चीज़ करना मस्ट है। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है वीडियो का, उससे आप चेकआउट कर सकते हैं कैसे आपको यहाँ पे रजिस्टर करना है, कैसे अपनी प्रोफाइल आपको 100% कंप्लीट करनी है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस पर अपने सभी डिटेल्स को फिल करते हुए अपनी प्रोफाइल को पूरा 100% कंप्लीट कर लेना है। फिर क्या करना है, उस प्रोफाइल का आपको एक प्रिंट आउट ले लेना है। क्या करना है, उस प्रिंट आउट को आपको ले लेना है वेब पोर्टल से एंड इसे आपको अप्रेंटिसशिप वाले फॉर्म के साथ साथ भेजना पड़ेगा। इस प्रिंट आउट को लेने के बाद आप एक यहाँ पे हॉल टिकट का फॉर्मेट मिल जाएगा इसी नोटिफिकेशन में, उसमें जो एनेक्सर 1 है पार्ट 2, उसका आपको प्रिंट आउट ले लेना है। ठीक, उन इन दोनों को आपको एक साथ भेजना पड़ेगा कुछ डॉक्यूमेंट्स अटैच करके। ये नोटिफिकेशन हम आपको अपने चैनल tech study ITI पे दे देंगे, जो कि टेलीग्राम चैनल है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज़रूर जुड़ जाइएगा। यहाँ पे भी सारी अपडेट हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं हमेशा। साथ ही साथ tech study I T I at the rate Gmail dot com mail I D है, आप वहाँ हमें मेल भी कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको ये चीज़ प्रोवाइड करा दी जाएगी। अब क्या करना है, आपको टू ओरिजिनल हॉल टिकट जो है उसको प्रिंट आउट निकाल लेना है, खुद से उसे फिल कर लेना है, उसमें दो पासपोर्ट कलर फोटोग्राफ्स लगा देने हैं, साथ में जो अप्रेंटिसशिप प्रोफाइल है इसे भी आपको लगा देना है और कुछ डॉक्यूमेंट्स की चेकलिस्ट है उन्हें लगाकर आपको 9 जनवरी से पहले पहले क्या करना है, 9 जनवरी से पहले पहले इस एड्रेस पे भेज देना है। The officer in charge for apprenticeship, Naval Dockyard Apprentice School, V M Naval Base, S O P O Visakhapatnam 530014, Andhra Pradesh by post. ठीक है, ऐसा भेजना है कि 9 जनवरी 2023 से पहले पहले पहुंच जाए ये फॉर्म, जिसमें आपका अप्रेंटिसशिप की प्रोफाइल एंड हार्ड कॉपी दो आपका जो एडमिट कार्ड है, हॉल टिकट है, वो आपको भेजना है। उसके बाद आपको जो रिटन एग्जामिनेशन है उसके लिए आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी हॉल टिकट जो है वो इशू कर दिए जाएंगे। एंड लास्ट डेट क्या है, 2 जनवरी 2023। तो ये क्या है, 2 जनवरी से पहले पहले आपका अप्रेंटिसशिप पे रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और 9 जनवरी से पहले आपका फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। कुछ क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है, टेंथ पास आप होने चाहिए मिनिमम 50% मार्क्स के साथ, एंड आईटीआई आप एनसीवीटी या एससीवीटी से पास होने चाहिए मिनिमम 65% मार्क्स के साथ, तभी आप यहाँ पे एलिजिबल हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। तो ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान देना है। कुछ कैंडिडेट जो कोविड नाइन्टीन पैंडमिक में पास हुए हैं उनकी मार्कशीट में नंबर्स नहीं है, ग्रेड पॉइंट्स नहीं है, सिर्फ पास परसेंटेज ये सब अगर नहीं है, वो भी जो है एलिजिबल है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए, वो रिटन एग्जामिनेशन के लिए उनको भी यहाँ पे बुलाया जाएगा। एज की बात करें तो अगर आपका जन्म 2 मई 2009 से पहले पहले हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, candidate born on or before टू मई 2009, यानी 2009 से पहले अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। फिजिकल स्टैंडर्ड भी यहाँ पे दिया गया, 137 आपकी हाइट होनी चाहिए एंड वेट मिनिमम 25.4 केजी होना चाहिए। स्टाइपेंड की बात करें जो 2019 का रूल है उसके अकॉर्डिंग आपको स्टाइपेंड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अप्रॉक्स 7700 से 8050 रुपये आपको स्टाइपेंड यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा तो देखिए, सबसे पहले कैंडिडेट्स को जो है कॉल लेटर इशू किए जाएंगे एंड कॉल लेटर आपको जो इशू किए जाएंगे वो आपके टेंथ और आईटीआई के मार्क्स के बेसिस पे इशू होंगे, जिसका रेशियो होगा सेवेंटी इस टू थर्टी। यानी मान लीजिए हाई स्कूल में आपका है साठ परसेंट और आईटीआई में भी है साठ परसेंट, तो साठ का सेवेंटी कितना हो गया बयालीस और साठ का थर्टी कितना हो गया अट्ठारह। इस बेसिस पे आपका जो है जोड़ के बनाया जाएगा एंड फिर आपको रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। रिटन एग्जामिनेशन में आपके मैथमेटिक्स के बीस, जनरल साइंस के बीस, जनरल नॉलेज के दस, टोटल पचास क्वेश्चन का एक रिटन टेस्ट होगा जो कि डेढ़ नंबर का रहेगा एक क्वेश्चन। उस उसमें आप जो नंबर पाएंगे उसके बेसिस पे आपका जो है मेरिट लिस्ट बनेगा एंड यहाँ पे शेड्यूल भी एग्जामिनेशन का दिया जा चुका है। अट्ठाईस फरवरी को एग्जाम होगा, तीन मार्च को रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद इंटरव्यू का शेड्यूल यहाँ नीचे दिया हुआ है, रिटन एग्जाम के बाद इंटरव्यू होगा आपका। ट्रेड वाइज आप इसका भी शेड्यूल यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन हो जाएगा सोलह से अट्ठाईस मार्च के बीच में एंड आपकी ट्रेनिंग जो है दो मई 2023 से स्टार्ट हो जाएगी। हॉस्टल फैसिलिटी यहाँ पे मेल कैंडिडेट जितने रहेंगे उनको हॉस्टल फैसिलिटी मिल जाएगी जब वो ज्वाइन करने जाएंगे तब, ठीक। तो ये सारी चीज़ें यहाँ हैं। अब ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको ले जाना होगा, साथ में पुलिस वेरिफिकेशन ले जाना होगा जब आप वहाँ पे जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उस टाइम पे ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। साथ में अगर आप फॉर्म भेजते हो इनकम्प्लीट रहता है तो रिजेक्ट हो जाएगा, तो इनकम्प्लीट एप्लीकेशन नहीं भेजना है। प्रोफाइल का प्रिंट आउट, ऑफलाइन फॉर्म दो कॉपी में, इसके साथ जो चेक ऑफ लिस्ट है, ठीक है, ये सब कुछ आपको भेजना है। अदरवाइज़ एंड साथ में क्या करना है, सेल्फ अटेस्ट करना है सभी सर्टिफिकेट्स को, अदरवाइज़ आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे वो फॉर्म देख लेते हैं कैसा है। ये रहा आपका फॉर्म, ठीक है। सबसे पहले आपको पार्ट वन में अप्रेंटिसशिप की प्रोफाइल प्रिंट आउट निकाल के लगाना है। यहाँ से आपका ये फॉर्म स्टार्ट होता है, इसका आपको प्रिंट आउट करा लेना है, दो कॉपी करवाना है, ठीक है। जो चीज़ ये ऑफिस में फिल की जाएगी इसको आपको नहीं फिल करना है, बाकी चीज़ों को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। Trade, name, date of birth, यहाँ फ़ोटो चिपकानी है अपनी, ठीक है, postal address, email ID, Aadhaar number, mobile number, ये सब कुछ आपको सही तरीके से यहाँ लिखना है। लेफ्ट हैंड का थंब लगाना है, यहाँ पे सिग्नेचर करना है, दो अपने आइडेंटिफिकेशन मार्क लिखने हैं। इसके साथ साथ ये चेक ऑफ लिस्ट है, इसको आप प्रिंट लगाइएगा, साथ में यहाँ टिक भी करना। मान लीजिए ये लगा दिया आपने प्रिंट आउट तो टिक करिए, देन अप्रेंटिसशिप प्रोफाइल लगाई, टिक करिए, फोटो कॉपी ऑफ टेंथ की marksheet self attested tick, ITI self attested tick. इस तरह से आप जो जो सर्टिफिकेट्स लगाएंगे उन्हें यहाँ टिक करेंगे, जो एप्लीकेबल नहीं है उसे आप एनए लिख सकते हैं, ठीक है। इसका भी प्रिंट आउट आपको साथ में लगाना है और सभी चीज़ों को एक लिफाफे में इनक्लोज करके आपको जो एड्रेस बताया गया इस एड्रेस पे तीन जनव नौ जनवरी दो तेईस से पहले पहले पहुंचा देना है बाई पोस्ट। एड्रेस आपका ये यहाँ पे दिया हुआ है। ये नोटिफिकेशन हम आपको टेलीग्राम पे दे देंगे। बहुत ही अच्छी अप्रेंटिसशिप है एंड यहाँ पे जॉब में हंड्रेड परसेंट आपको मौका मिलता है अप्रेंटिसशिप करने के बाद। तो अगर आप एलिजिबल हैं, दो हज़ार नौ के बाद की डेट ऑफ बर्थ है आपकी, तो आप ज़रूर यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। Thank you very much.